नमस्कार साथियों, मैं मनीष पाल आप सभी का आपके अपने चैनल में तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। आज हम लोग पढ़ रहे हैं कक्षा 11 की राजनीति विज्ञान, और राजनीति विज्ञान में सबसे महत्वपूर्ण, सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है अधिकार। ये अधिकार हमारे भारतीय संविधान में भी सबसे महत्वपूर्ण है और हमारे जीवन में भी अगर सबसे महत्वपूर्ण कुछ है तो वह है अधिकार। और आज हम लोग पढ़ रहे हैं भारतीय संविधान में अधिकार, और आज उसका लेक्चर नंबर फाइव है, और ये हमारा जो चैप्टर चल रहा है वो चैप्टर नंबर टू चल रहा है। और चैप्टर टू कौन सा है? भारतीय संविधान में अधिकार। आइए जानते हैं कि आज के लेक्चर में हम लोगों को क्या क्या पढ़ना है, क्या कवर करेंगे। तो आज का लेक्चर बहुत छोटा होने वाला है, ठीक है, आप बिल्कुल खुश हो जाइए, ठीक है, बहुत बिल्कुल शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। छोटा लेक्चर क्यों है? क्योंकि आज हम एक ही मौलिक अधिकार की चर्चा करेंगे जो है शोषण के विरुद्ध अधिकार। और इस शोषण के विरुद्ध अधिकार बहुत छोटा सा मौलिक अधिकार है, परंतु छोटा है पर बहुत मोटा है, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण ये अधिकार है। इस अधिकार को छोटा समझ करके इग्नोर मत कर दीजिएगा, सच में बहुत काम का है। और यह अधिकार आज आप लोगों के लिए तो काम का है ही है, क्योंकि इसमें जो आज के अधिकार में जो मुख्यतः बात करी गई है वो किसकी करी गई है? बच्चों की बात करी गई है, बालकों की बात करी गई है। ओके, तो आप लोगों के लिए अधिकार बिल्कुल और बिल्कुल महत्वपूर्ण है। ओके, पर शायद मैं उम्मीद करता हूँ इलेवेंथ में तो जो बच्चे हैं वो चौदह साल से ऊपर आ ही जाते हैं। ओके, और फिर भी अट्ठारह के नीचे तक की भी हम एक दो बातें करेंगे, तो ये अधिकार आज आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। देखिए, लेक्चर वन टू थ्री फोर में हम लोगों ने काफी कुछ जान लिया। सबसे पहले तो हम लोगों ने ये चर्चा करी थी कि अधिकार, ये जो चैप्टर में नाम दिया गया है भारतीय संविधान में अधिकार, तो भारतीय संविधान को तो हमने अध्याय एक में काफी हद तक काफी कुछ जान लिया था, परंतु अधिकार का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, अधिकार का मतलब क्या होता है, ये आज तक हम लोगों को नहीं पता। लोग ग्रेजुएशन कर लेते हैं, उनको ये नहीं पता कि अधिकार का मतलब क्या, पर कहते हैं कि ये मेरा अधिकार है, ये मेरा अधिकार है, ये मेरा अधिकार, पर उनको अधिकार का अर्थ नहीं पता, जो कि अब आपको पता चल चुका है Class-11th में ही। फिर दूसरी हम लोगों ने चर्चा करी थी कि मौलिक अधिकार क्या होते हैं, मौलिक अधिकार का शाब्दिक अर्थ क्या है, मौलिक का मतलब क्या है, यह आपको समझाया गया। तो यहां पर यह भी काफी लोगों को नहीं पता कि मौलिक अधिकार क्या होते हैं, इसका अर्थ नहीं पता था, बाकी काफियों को पता भी होगा कि कौन-कौन से मौलिक अधिकार है। और आपको यह भी पता है कि मौलिक अधिकार का अर्थ क्या होता है। और भारत के संविधान ने छह मौलिक अधिकार भारत की जनता को दिए हैं, पहले सात दिए थे पर अब उसे एक को हटा करके छह रह गए हैं, तो छह आज हमारे मौलिक अधिकार हैं। इन छह मौलिक अधिकारों की थोड़ा सा ब्रीफ में मैंने चर्चा चैप्टर वन में भी करी थी, और चैप्टर टू तो पूरा का पूरा इन मौलिक अधिकारों के ऊपर ही है। और इसलिए हमने ये सोचा कि हमें सिर्फ आपको Class-11th या ट्वेल्थ पास नहीं करानी, हमें आपको कलेक्टर बना करके छोड़ना है। तैयारी कलेक्टर बनने की चल रही है, तो इसलिए मैंने बिल्कुल एक एक आर्टिकल, एक एक अनुच्छेद के साथ आपको एक एक चीज विस्तार में और विस्तृत में आपको समझाई है, जिससे कि आप पूरा ज्ञान, संपूर्ण ज्ञान लेकर के आप ज्ञानी बन सके और आप कलेक्टर के एग्जाम में बिल्कुल भी ना रुक सके। आपका जो कलेक्टर बनने का सपना है वो पूरा होना चाहिए। और देखिए, अगर हम जीवन में कभी कलेक्टर ना बन पाए, हम कभी यूपीएससी क्रैक नहीं कर पाए, फिर भी उसके बावजूद भी हमें हमारे संविधान का ज्ञान, हमें नॉलेज होना चाहिए। मेरा तो भारत की सरकारों को एक ऐसा सुझाव है, मैं तो ऐसा मानता हूं कि क्लास सिक्स्थ से लेकर के क्लास ट्वेल्थ तक कंपलसरी कर देना चाहिए।
ये कंपलसरी कर देना चाहिए कि भाई संविधान पढ़ाना ही पढ़ाना, कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ाना ही। इलेवन ट्वेल्थ में जा करके चाहे बच्चा साइंस ले, चाहे बायो ले, चाहे कॉमर्स ले, चाहे आर्ट्स ले, पर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, संविधान की जो किताब है वो पढ़ाना जरूरी है, क्योंकि हम हमारे अधिकारों को नहीं जानेंगे, हम हमारे कर्तव्यों को नहीं जानेंगे। आज लोग ग्रेजुएशन कर लेते हैं, उनको ये नहीं पता कि हमारे देश का राष्ट्रपति कैसे चुना जा रहा है। अगर कभी वो लोग फॉरेन जाए, विदेश में जाए और बोले यार आपके इंडिया में प्रेसिडेंट इलेक्शन चल रहा है, बोले हाँ चल रहा है, बोले कैसे होते हैं इंडिया में, बोले हमें तो नहीं पता, करवा दी बेइज्जती। हम लोगों को मतलब हमारा जो बेसिक पॉलिटिकल सिस्टम है उसके बारे में नॉलेज नहीं है, तो फिर किस प्रकार से हम कह देते हैं ये मेरा अधिकार है। जो अधिकार जिस ग्रंथ ने हमें दिए हैं हम उस ग्रंथ के बारे में नहीं जानते, तो ये थोड़ा सा दुखद मुद्दा है जो मुझे लगता है कि ये दुखद है। तो इसलिए क्लास सिक्स टू ट्वेल्थ पे क्या कंपलसरी कर देना चाहिए, और कंपलसरी ऐसा करना चाहिए, इसमें स्पेशली ये बात कही जानी चाहिए कि इसके मार्क्स ऐड होंगे और इसका पेपर बाकायदा बोर्ड भेजे, चाहे सिक्स्थ क्लास में, चाहे सेवन्थ में, चाहे एट्थ में, चाहे नाइन्थ में, चाहे टेंथ में, इलेवंथ ट्वेल्थ में, सरकार की तरफ से पेपर आना चाहिए और उसके स्पेशली मार्क्स ऐड होने चाहिए। नहीं तो क्या होगा कि पढ़ाया ही नहीं जाएगा स्कूल में, टीचर्स पढ़ाएंगे नहीं, अरे ऐसे ही तो पढ़ लेना बाद में, कभी फ्री टाइम रहे तब देख लेंगे, ठीक है। तो वैसा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल इसको इंपॉर्टेंट की तरह आपको पढ़ाना चाहिए। और करना कैसा चाहिए, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल क्लास सिक्स्थ में है अभी आप, ओके, सिक्स क्लास में क्या कर ले, जैसे कि फॉर एग्जांपल कुछ नहीं, जैसे जो स्टार्टिंग के आर्टिकल है, आर्टिकल वन टू फोर ये बता दिए, ओके, ये बता दिए। सेवेंथ में जैसे मान लीजिए आर्टिकल फाइव टू इलेवन तक की चर्चा कर ली, ओके, पर जब आर्टिकल फाइव टू इलेवन की चर्चा हो रही तो उसमें आर्टिकल वन टू फोर भी आ जाएगा। या ऐसा भी हो सकता है कि जैसे क्लास सिक्स में सिर्फ और सिर्फ बेसिक ओवरव्यू बता दिया जाए, संविधान क्या होता है, संविधान कितने प्रकार के, कितना वर्गीकरण होता है संविधान का, ठीक है, संविधान सभा का गठन कैसे हुआ, ये चीजें बता देनी चाहिए। वहां पर वो बता दे, फिर सेवेंथ में थोड़ा सा और बढ़ा दे, सेवेंथ में जब बढ़ा रहे हैं तो सिक्स्थ वाला तो होना ही होना चाहिए, फिर एट्थ में थोड़ा सा और तो उसमें सिक्स सेवन्थ का भी ऐड हो, नाइन्थ में थोड़ा सा और उसमें सिक्स सेवन्थ एट्थ का ऐड हो, टेंथ में और ज्यादा फिर उसमें चारों क्लासेस का ऐड हो, इलेवेंथ ट्वेल्थ में और ज्यादा, मतलब ट्वेल्थ तक तो ये होना चाहिए कि पूरा संविधान बच्चों के टिप्स पे आ जाना चाहिए, पूरा संविधान बच्चों के टिप्स पर आ जाना चाहिए। जब वो स्कूल पास कर करके निकले तो एटलीस्ट उनको ये तो पता होना कि भाई हमारा देश का संविधान क्या है, हमारे पास कौन से अधिकार हैं, हमारे कौन से कर्तव्य हैं, जो अभी पार्षद के चुनाव होने वाले हैं वो कैसे होंगे, अभी ये जो विधायक जी हमारे घर पे वोट मांगने आए थे कौन थे, ये अभी हमारे आगे क्यों हाथ जोड़ रहे तो फिर हम उनके आगे हाथ क्यों जोड़ते हैं, ऐसा क्यों हो रहा है, जो भी राष्ट्रपति जीत करके गए हैं वो कैसे जीते, ये बातों का ज्ञान होना अति आवश्यक है। तो क्लास ट्वेल्थ तक मेरा ऐसा मानना, चाहे विद्यार्थी कोई सा भी सब्जेक्ट ले कुछ भी करे, परंतु उसको कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ाना चाहिए, उसे संविधान पढ़ाना चाहिए, उसे अपने अधिकारों का ज्ञान होना आवश्यक है। चाहे अगर हम साइंस कॉमर्स भी पढ़ लेते हैं तो हम रहते तो भारत में ही है ना, और भारत में रहने के नाते हमें पता होना चाहिए कि हमारी राजनीतिक व्यवस्था कैसी है। चलिए, जिस दिन भी सरकार ये चीज लागू करती है, सरकार के ऐसे फैसलों का हम स्वागत करेंगे, ओके, और मैं सबसे पहले स्वागत करूंगा, ठीक है। परंतु अभी तो आपको ये ज्ञान मिल रहा है, ये ज्ञान आप लीजिए और अधिक से अधिक उस ज्ञान को लोगों तक पहुंचाइए जिनको पता चले कि हमारे देश ने हमें, हमारे देश के संविधान ने कितने बेहतरीन और सुंदर अधिकार हमें दिए हैं।
तो इन मौलिक अधिकारों में मैंने आपको बताया था कि मौलिक अधिकार भारतीय संविधान के भाग तीन में आर्टिकल 12 से 35 तक है, जिसमें आर्टिकल 12 में राज्य की भाषा दे रखी है, परिभाषा दे रखी है। तेरह में कोई भी कानून अगर विधायिका कार्यपालिका ऐसा बना देती है तो उसे न्यायपालिका को अवैध घोषित करने की शक्ति दी गई। फिर पहला मौलिक अधिकार अनुच्छेद 14 से लेकर 18 के बीच में था समता का अधिकार, और दूसरा हमने पढ़ा स्वतंत्रता का अधिकार 19 से 22, ये आर्टिकल है, ये अनुच्छेद है। अब आज हम लोग पढ़ रहे हैं तीसरा मौलिक अधिकार जिसे हम कहते हैं शोषण के विरुद्ध अधिकार। इसमें हम लोग पढ़ेंगे अनुच्छेद 23 और 24। ओके, ये अब आप लोग मुझे इस पे ये बताइएगा कमेंट बॉक्स में आपकी क्या राय है, ये चीज होनी चाहिए क्लास सिक्स टू ट्वेल्थ हमें सभी को कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ाना चाहिए, संविधान पढ़ाना चाहिए, बिल्कुल विस्तार में विस्तार में बहुत अच्छे से बेहतरीन तरीके से पढ़ाना चाहिए और बिल्कुल इसका एक कंपलसरी पेपर होना चाहिए। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अब देखिए आर्टिकल 23 या अनुच्छेद 23 क्या कहता है। अनुच्छेद 23 बात करता है मानव दुर्व्यापार, बेगार और बलात् श्रम। इन तीनों को पहले अपन समझते हैं। मानव दुर्व्यापार या हम इसे Human trafficking कहते हैं, यह भी अपन नेक्स्ट स्लाइड पे पूरा समझेंगे, ठीक है। मानव दुर्व्यापार, बेगार का मतलब क्या होता है? देखिए बेगार का मतलब क्या है, जब आपको बिना पेमेंट दिए काम कराया जाए उसे हम लोग क्या कहते हैं, बेगार कहते हैं। क्या कहते हैं? बेगार कहते हैं। मतलब बिना पारिश्रमिक के, बिना पारिश्रमिक के आपसे क्या है काम कराया जाए तो उसे हम क्या कहेंगे, बेगार कहेंगे। आपने क्लास नाइन्थ की अर्थशास्त्र में पढ़ा होगा, इकोनॉमिक्स में, कि जो उत्पादन के चार कारक होते हैं, जैसे कि भूमि, श्रम, भौतिक पूंजी और मानव पूंजी। मानव पूंजी कौन है? मालिक है। तो भूमि को क्या है, भूमि अगर किराए पे ले रखे तो भूमि जिसने दी है उसको क्या मिल जाएगा, किराया मिल जाएगा। श्रम को उसके बदले में मजदूरी मिल जाएगी, भौतिक पूंजी को उसके बदले में ब्याज मिल जाएगा और मालिक को लाभ या हानि मिल जाएगा। तो ये जो नीचे चारों चीजें आई हैं ये क्या है, ये पारिश्रमिक है, क्योंकि भाई मैंने जो काम करा उसके बदले मुझे क्या मिला, ओके मैं पढ़ाऊंगा मुझे पैसा मिल जाएगा। तो यहाँ पर क्या है, पारिश्रमिक मिलती है, मतलब कुछ ना कुछ पेमेंट मिलता है। अगर बिना पेमेंट के, अगर बिना पेमेंट के काम कराया जाता है तो उसे क्या कहा जाता है, बेगार का कही जाती है। बलात् श्रम, इसे बलात् श्रम हम बंधुआ मजदूरी भी कह सकते हैं, बंधुआ मजदूरी या फोर्स्ड लेबर। बंधुआ मजदूरी में यह है कि किसी की इच्छा के विरुद्ध आप वो काम कराएं, किसी की इच्छा के विरुद्ध, भाई मेरी इच्छा नहीं है ये काम करने की, उसके बावजूद भी आप मुझसे काम करवा रहे हैं, तो वो क्या आ जाएगा, बलात् श्रम या बंधुआ मजदूरी आ जाएगी, फोर्स्ड लेबर आ जाएगी। ये बेगार और बलात् श्रम भारतीय संविधान में क्यों जोड़ा गया? देखिए एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा कि अगर भारतीय संविधान में कोई भी चीज जोड़ी गई है तो उसका कहीं ना कहीं भारत में ऐसी स्थितियां रही हैं, उन स्थितियों को खत्म करने के लिए भारतीय संविधान निर्माताओं ने ये आर्टिकल्स भारत के संविधान में जोड़े। अगर आप देखेंगे पहले के समय में जमींदारी सिस्टम चला करता था, ओके, तो जमींदारी सिस्टम में क्या हुआ करता था कि जो जमींदार हुआ करते थे वो बड़ी-बड़ी जमीनें किसानों की हड़प लिया करते थे और फिर उन्हीं किसानों से उस पर क्या करवाते थे, मजदूरी करवाते थे, उनको कुछ पैसे भी नहीं देते थे, देते थे तो बहुत कम पैसे देते थे, तो वो बेगार के समान ही था। वो किसान वहां काम नहीं करना चाहते थे, फिर भी उनसे काम करवा रहे, मतलब इच्छा के विरुद्ध काम करवा रहे हैं। ओके, इच्छा के विरुद्ध काम करवा रहे हैं। हमने देखा कि काफी ऐसे दलित या अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़ी जाति के लोग या सभी वर्गों की महिलाओं को जबरन किसी प्रकार के काम करवाए जा रहे हैं, आप यही काम करिए, ओके, दूसरा काम नहीं करना। तो इस प्रकार के इन सभी कामों को क्या करा गया, आर्टिकल 23 में मना करा गया और दंडनीय अपराध बताया गया कि भाई अगर कोई बेगार कराए, बिना पारिश्रमिक, बिना पेमेंट दिया अगर आपसे काम कराता है तो वो बेगार है। बलात् श्रम या बंधुआ मजदूरी आपकी इच्छा के खिलाफ जाकर के कोई काम कराए तो वो ये हो जाता है। यहां पर एक बात और ध्यान देने वाली बात है, यहां पर यह भी कहा गया है बेगार का मतलब यह भी है कि अगर न्यूनतम, न्यूनतम मजदूरी से कम दिया जाए, न्यूनतम मजदूरी से अगर कम दिया जाएगा तो भी क्या होगा, वो बेगार होगा। और जो सरकार ने तय कर रखा है इतनी कम से कम मिनिमम मजदूरी तो मिलनी चाहिए, इतना मिनिमम पारिश्रमिक तो मिलना चाहिए, अगर उससे कम दिया जाएगा तो भी बेकार है और वो क्या हो जाएगा, आर्टिकल 23 का उल्लंघन हो जाएगा। हमने एशियाई खेलों की कहानी पढ़ी थी, एशियन गेम्स, एशियन गेम्स 1982 वाली कहानी स्टार्टिंग में लेक्चर 1 में पढ़ी थी। उसमें क्या हुआ था, उन मजदूरों को न्यूनतम मजदूरी से कम पैसा दिया जा रहा था, तो वो क्या है, बेकार हुई, और बेकार हुई तो उसमें क्या आ गया, आर्टिकल 23 का उल्लंघन आ गया। और आर्टिकल 23 के उल्लंघन आते ही क्या कह रखा है कि डायरेक्ट हम सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में जा सकते हैं, और सुप्रीम कोर्ट गई, वो जो समाज वैज्ञानिकों की टीम थी वो सुप्रीम कोर्ट गई और उस बात को सुना गया और न्यायालय ने क्या सरकार को आदेश दिए कि जितनी मजदूरी तय है उतनी मजदूरी लोगों को दिलाई जाए, नहीं बाद में कार्रवाई करी जाएगी। तो यहां पर क्या है कि आपको ध्यान रखना है, तीन बातें करी गई है आर्टिकल 23 में, मानव दुर्व्यवहार जो कि आगे समझेंगे, बेगार और बलात्कार, इन तीनों को क्या करा गया, निषेध करा गया, मतलब इन तीनों के लिए मना करा गया है। अगर ये होते हैं तो ये क्या है, दंडनीय अपराध है, दंडनीय अपराध। ओके, क्या है, दंडनीय अपराध है। तो आर्टिकल 23। अब आ जाइए समझते हैं मानव दुर्व्यापार। मानव दुर्व्यापार में देखिए, मानव और व्यापार, व्यापार तो आप समझते हैं भाई, किसी चीज का खरीद बिक्री करना, मैं कोई सामान बेचता हूं आप खरीदते हो, आप कोई सामान बेचते हैं मैं खरीदता हूं, ये व्यापार होता है। यहां पर शब्द करा गया है दुर्व्यापार, और किसका दुर्व्यापार, मानव का, मतलब लोगों की खरीद और बिक्री। ठीक है, ये इंसान ले जा ला पचास हजार रुपए दे, वो इंसान दे जा ये ले चालीस हजार, लोगों को खरीदा और बेचा जा रहा है। इसमें यह बात भी ध्यान रखिएगा, आपने अगर कभी क्राइम पेट्रोल के शो देखे हो, मैंने कोरोना के समय में दो तीन ही शो देखे, या तो क्राइम पेट्रोल या तारक मेहता का उल्टा चश्मा, ऐसे ही देखे, तो उसमें भी काफी बार ऐसा होता है कि आपने देखा होगा कि काफी लोगों की किडनी निकाल करके कोई बेचने की कोशिश करता है, कभी कोई ऑर्गन निकालने की बेचने की कोशिश करता है, तो वो भी मानव दुर्व्यापार या Human trafficking का पार्ट आ जाता है। अब ध्यान दीजिएगा क्या बात कही गई, पुरुष महिला बच्चों की वस्तु के समान खरीद बिक्री, जैसे कि भाई पुरुषों, महिलाओं और बच्चों को क्या वस्तु के समान, एक वस्तु मान करके क्या करा जाता है, खरीद बिक्री करी जाती है। जैसे कि ये क्या हो, एक सामान हो भाई, जैसे क्या हुआ, ये मोबाइल है, मैंने मोबाइल को बेच दिया, ये वस्तु है। ये पेन है, मैंने पेन को बेच दिया। ये रिमोट है, मैंने इस रिमोट को बेच दिया। ये वस्तुएं हैं, ये सामान है, इनको बेचना, इनकी खरीद बिक्री करना आम बात है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। परंतु पुरुषों को, महिलाओं को, बच्चों को बिल्कुल वस्तु मान करके वस्तु की तरह बेचना, हाँ ये ले जाओ, ये पचास हजार के में ये तुम्हारा हुआ से, ठीक है। अब ये पुरुष, बच्चे, महिला क्यों बेचे जाते हैं कि कहीं दूसरी जगह जाकर के उनसे काम करवाया जाएगा, उनसे मजदूरी कराई जाएगी, उनसे शोषण किया जाएगा, महिलाओं के साथ बलात्कार किया जाएगा, गलत काम उनके साथ किए जाएंगे। तो यहां पर क्या है, मानव के साथ क्या हो रहा है, दुर्व्यापार हो रहा है, मानव का दुर्व्यापार करा जा रहा है, उसको बेचा जा रहा है, खरीदा जा रहा है, बिल्कुल वस्तु के समान, वस्तु मान करके उसको खरीदा बेचा जा रहा है, जो कि गलत है, दंडनीय अपराध आ जाता है। महिलाओं बच्चों का अनैतिक दुर्व्यापार, महिलाओं और बच्चों का अनैतिक दुर्व्यापार, ठीक है, क्योंकि बच्चों और महिलाओं के क्या है, शोषण होता है, उनका बलात्कार किया जाता है, उनके साथ गलत काम किए जाते हैं, उनसे गलत गलत काम कराया जाता है। आपने जैसे बहुत सी बार देखा होगा, बच्चों को रेड लाइट पे बिठा दिया जाता है, ठीक है, उनसे भीख मंगवाई जाती है, फिर वो ले जाकर के अपने मालिक को देते हैं, ठीक है, या उनकी स्थिति कुछ इस प्रकार से कर देते हैं कि बस वो सारे दिन काम करते रहें, गाड़ियों को साफ करते रहें, तो वो अनैतिक दुर्व्यापार है। देखिए नैतिकता का मतलब क्या है, आप में कुछ नैतिकता हो, संस्कार हो, और वो अनैतिक है जो कि गलत है, तो गलत वाला जो दुर्व्यापार है वो इसमें है। इसमें वेश्यावृत्ति को भी शामिल किया गया है। वेश्यावृत्ति का मतलब कि किसी महिला को जबरन कहीं पे ले जाकर के रखना और फिर उसको दूसरे लोगों के साथ गलत शारीरिक संबंध बनाने के लिए मजबूर करा जाता है, तो वो क्या है, वेश्यावृत्ति कहलाता है। ओके, तो वेश्यावृत्ति को भी इसमें शामिल करा गया है कि वेश्यावृत्ति भी क्या है, मानव दुर्व्यापार का भाग है, तो ये काम नहीं हो सकते। इसके अलावा किसी को, महिला को दासी या दास नहीं बना सकते। आप भारतीय समाज में देखेंगे कि काफी जगह दास या दासी बनाने का सिस्टम चला हुआ आया है, प्रथा या चली हुई आई है कि भाई इस समुदाय के जो लोग हैं वो हमारे दास होंगे, इस समुदाय के जो लोग होंगे, महिलाएं होंगी वो हमारी दासी होंगी, हमारी सेवा करेंगी, हमारी इच्छाओं की पूर्ति करेंगी। तो दास या दासी शब्द का प्रयोग करके किसी को इस प्रकार से उनका जीवन बर्बाद करना, यह भी क्या है, मानव दुर्व्यापार है, Human trafficking है। Human trafficking में पूर्ण रूप से इतनी सी बात ध्यान रखनी है आप लोगों को कि किसी भी प्रकार से प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष किसी भी प्रकार से किसी भी मानव की खरीद बिक्री नहीं होनी चाहिए, उसका जीवन बर्बाद नहीं होना चाहिए। ना खरीद बिक्री हो, ना वेश्यावृत्ति हो, ना दास दासी सिस्टम हो, ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए। तो आर्टिकल तेईस, आर्टिकल तेईस क्या कहता है, मानव दुर्व्यापार की बात करता है, बेगार और बालित श्रम या बंधुआ मजदूरी जिसे कहते हैं उस पर निषेध लगाता है, मना करता है और दंडनीय अपराध उसको घोषित करता है। और समय समय पर भारतीय संसद ने और भारत सरकार ने इन चीजों पर और रोक लगाने के लिए, इन्हें और इन पे शिकंजा कसने के लिए काफी कानून संसद ने पारित करे और उन कानूनों से काफी हद तक सुधार आए हैं और धीरे-धीरे उम्मीद है कि सुधार आएंगे। देखिए जीवन सभी का बेहतर होना चाहिए, सभी का जीवन अच्छा होना चाहिए, किसी के साथ भी कुछ भी गलत नहीं होना चाहिए।
और हम मानव हैं, हमें एटलीस्ट इतनी तो दया भाव होना चाहिए कि मानव के प्रति एक अच्छा व्यवहार, एक अच्छा काम करें। ओके, प्रथाएं अगर गलत हैं तो उन गलत प्रथाओं का विरोध करना ये हमारी सबसे पहली प्राथमिकता बननी चाहिए, उनका विरोध होना चाहिए। फिर बात करते हैं आर्टिकल 24 की। आर्टिकल 23 हो गया, अनुच्छेद 23 पूरा कंप्लीट हो गया। अब आर्टिकल 24 में क्या कहा गया है, कारखानों आदि में बालकों के नियोजन का निषेध। अब देखिए इसमें क्या बात कही गई। कारखानों का मतलब क्या है कि भाई किसी भी प्रकार के कोई ऐसा जहां पे कुछ बन रहा हो, कोई फैक्ट्री आप जिसे कह सकते हैं, ओके फैक्ट्री, या यहाँ पे एक शब्द और प्रयोग करा गया है खान। खान ये वो वाले खान नहीं है, <laughs> ओके ठीक है, शाहरुख खान, आमिर खान वो वाले नहीं है। यहाँ पे खान किसकी बात करेंगे, माइंस, ठीक है, माइंस, ठीक है, जहां से खनिज निकाले जाते हैं वो, तो वो वाले खान। तो कारखाने में, खानों में, इन सब में बालकों का नियोजन, नियोजन का मतलब क्या होता है, उनको लगाना, उनको काम करवाना। तो बालकों के नियोजन को क्या करा गया, निषेध करा गया, मतलब मना करा गया। तो फैक्ट्री, खान अथवा परिसंकट में गतिविधियां या निर्माण कार्य, तो इनमें बालकों को मना करा गया है कि भाई किसी कारखाने में, किसी खान में, ओके, अथवा कोई भी ऐसी परिसंकट में जहां पर बच्चों पर संकट आ सकता हो। देखो अब खान में, कारखानों में, यहाँ पर तो क्या है, कभी भी कोई मशीन गिर सकती है, कभी किसी को कुछ गलत हो सकता है, माइंस में आप जमीन के नीचे जा रहे हैं वहां कुछ हो सकता है, हो सकता है बच्चा सांस ना ले पाए और समस्या क्रिएट हो जाए, ऐसा जिनसे कि उनके जीवन पे संकट आता हो, ऐसे संकट में गतियां, गतिविधि या कोई भी निर्माण कार्य, जैसे कि आप मकान बना रहे हैं या आप कोई बिल्डिंग खड़ी कर रहे हैं, उसमें बच्चों से मजदूरी करवा रहे हैं, तो वो भी मना आ जाएगी। अब इसमें आपको साफ क्या देखने को मिल रहा है कि जो बाल मजदूरी वाली बात है वो यहाँ पर देखने को मिलती है कि बाल मजदूरी नहीं करवाई जा सकती। ओके, अब देखिए 2006 में इसमें देखिए यहां पर जो बात कही गई थी, इसमें यह कहा गया था जो संकट में काम है, जिसमें संकट में गतिविधियां, उन पर निषेध लगाया गया है। पर यहां पर 2006 में ये क्या कह दिया गया कि किसी भी प्रकार की, चाहे चाय की दुकान हो, चाहे रेस्टोरेंट हो, चाहे कुछ भी हो, कोई प्रतिष्ठान हो, उन सब पर 14 साल के बच्चों तक से काम करवाना क्या होगा, एक दंडनीय अपराध होगा। 2006 में कानून पारित कर करके ये बात कही गई कि अगर किसी भी बच्चों से ये काम करवाया जाता है, किसी भी प्रकार का काम कराया जाता है 14 साल के छोटे बच्चों से, तो क्या होगा, एक दंडनीय अपराध होगा। फिर 2016 में, उससे पहले एक बात समझिएगा, बाल श्रम प्रतिषेध एवं नियमन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ छियासी में एक कानून आया जिसका नाम था बाल श्रम प्रतिषेध एवं नियमन अधिनियम। इसको 2016 में इसमें संशोधन करा गया, मतलब कुछ बदलाव उसमें करे गए। सबसे पहला तो इसका नाम क्या कर दिया गया, बाल एवं किशोर श्रम कर दिया गया, ठीक है, बाल एवं किशोर, किशोर मतलब जो ये आपकी किशोर अवस्था होती है, ठीक है, चौदह सत्रह अठारह सोलह साल तक, ठीक है, आप साइंस में पढ़ते होंगे, आपने आप, अब तो क्या पढ़ते होंगे, <laughs> टेंथ में पढ़ी होगी आपने आपने साइंस। तो बाल एवं किशोर श्रम, इसका पहले तो नाम बदल दिया गया, बाल एवं किशोर श्रम प्रतिषेध एवं नियमन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी इसका नाम रख दिया गया। इसमें दो तीन बातें कही गई। इसमें कहा गया कि जीरो से लेकर चौदह वर्ष के बच्चों के लिए सभी प्रकार के कार्यों को क्या करा जाता है, निषेध किया जाता है। किसी भी प्रकार का कार्य कोई भी बच्चा नहीं करेगा जो चौदह साल से छोटा है। और चौदह से अट्ठारह वर्ष के बच्चों के लिए, चौदह से अट्ठारह वर्ष के बच्चों के लिए किसी भी प्रकार का कोई संकट में काम नहीं करना चाहिए।
संकट में काम मतलब कारखानों में, खानों में, ऐसा नहीं वहां पर हमारी चाय की दुकान पर है, मिठाई की दुकान पर लगा हुआ, वो कर सकता है। चौदह से अट्ठारह वर्ष के बीच का बच्चा। अगर मान लीजिए किसी ने इस बात को नहीं माना तो सबसे पहले तो बीस हजार से लेकर के पचास हजार तक का तो उन पर क्या लगाया जाएगा, जुर्माना लगाया जाएगा। छह माह, छह महीने से अधिक उस पर क्या होगी, जेल की कार्रवाई होगी। छह माह से एक साल तक का कुछ ऐसा प्रावधान है। ओके, और अगर वापस चलिए फिर आपने एक बार कर दिया तो इतना, उसके बाद अगर आपने फिर से करा तो अगर आप पे क्या होगा, एक से तीन वर्ष तक की आपको सजा दी जा सकती है। तो यहाँ पे बच्चों को बचाने के लिए पूरे पूरे काम किए गए हैं। अब कुछ ऐसे विद्यार्थी, होनहार विद्यार्थी होते हैं जो कि शोषण के विरुद्ध अधिकार पढ़ लिया, ओके, और फिर घर में मम्मी ने बोल दिया बेटा वो पानी का गिलास उठा करके इधर लेकर के आना। मम्मी आर्टिकल चौबीस बाल मजदूरी निषेध करी गई है। और फिर है ना, देखिए ये कानून कायदे <laughs> नियम कायदे घर में मत लगाइएगा। तो नहीं मम्मी चप्पल उठाएगी और चप्पल उठा करके गाली गाल में देगी, बेटा बाल मजदूरी नहीं है, चुपचाप देख शाम को खाना चाहिए ना, तो गिलास उठा करके लिया, ज्यादा है ना रईस मत बन, खड़ा हो जा वहां से, खड़ा हो। तो वहां पे आर्टिकल तेईस चौबीस <laughs> का उल्लंघन हो जाएगा, परंतु माँ है, माँ सबसे बड़ी है। तो घरों पे ऐसा कृपया करके ना करें, काफी विद्यार्थी कर लेते हैं नहीं नहीं मैं बाल मजदूर, अरे वो बाल मजदूर नहीं, घर पे थोड़ा बहुत काम करना चाहिए। आपको अनुभव होता है जीवन में, कभी भी कोई काम छोटा या बड़ा नहीं होता। और घर पे अगर हम लोग काम करते हैं ना, और जीवन में हम कुछ चीजें सीखते रहते हैं। मैं कभी कभार इस चीज को लेकर भी एक बार बहुत बार सोचता हूँ कि आजकल की जो जनरेशन है उनको कुछ जगह ऐसी सुविधाएं मिल रही है, बिल्कुल उनको बढ़िया घर जाते हैं तो ऐसी है, कुछ स्कूलों में ऐसी एयर कंडीशनर बसेस में आते हैं जाते हैं वो है। मैं ये सोचता हूँ जीवन में कि किसी दिन अगर उनको कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ा वो करेंगे तो करेंगे कैसे, उनको बेहतर जीवन मिला है। कभी भी हम बेहतर कंफर्ट जोन से बाहर निकल करके नहीं निकलेंगे तब तक हम एक अपनी जीवन को बेहतर नहीं बना सकते। तो माता-पिता हमेशा अगर कुछ थोड़ा बहुत घर में काम करवाते हैं या थोड़ा बहुत कुछ समझा रहे हैं, कुछ सिखा रहे हैं, तो वो हमारे बेहतरी के लिए सिखा रहे हैं कि हमारा जीवन बेहतर हो सके। ओके, तो ये जो मेजरली आर्टिकल तेईस और चौबीस में मुझे चर्चा करनी थी, जिन कानूनों की चर्चा करनी थी वो मैंने कर ली है। शोषण के विरुद्ध अधिकार आपकी किताब में कुछ ज्यादा इस पर नहीं लिखा हुआ है, उसमें सिर्फ छोटी सी बात लिखी हुई जो कि अभी मैं आगे की स्लाइड में चर्चा कर लेता हूं। संविधान के अनुसार चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को किसी कारखाने, खदान या अन्य किसी खतरनाक काम में नियोजित नहीं किया जाएगा। तो चौदह वर्ष से कम के जो जितने भी बच्चों ने कारखाने, खदान या अन्य किसी खतरनाक काम में नियोजित नहीं किया जाएगा। एक बात मैं आपको और बताता हूं, भारत के संविधान में दो हज़ार दो में संशोधन करा गया। क्या करा गया? संशोधन करा गया। और ये संशोधन कौन से नंबर का था? छियासी, छियासीवीं बार भारत के संविधान में संशोधन हुआ। और इस संशोधन के तहत क्या जोड़ा गया? आर्टिकल 21 ए जोड़ा गया। ठीक है, 21 तो था ही, उसमें ए और जोड़ दिया गया। और 21 वाला क्या है? जीवन का अधिकार, राइट टू लाइफ है हमारा। ठीक है, तो जीवन के अधिकार में यह बात जोड़ी गई, right to education, right to education, शिक्षा का अधिकार।
शिक्षा का अधिकार, शिक्षा का अधिकार, इसमें क्या कहा गया कि जीरो से चौदह वर्ष तक के जो, जीरो नहीं वैसे जनरली छह वर्ष से आएगा, छह से चौदह वर्ष तक के जो बच्चे हैं उनके लिए शिक्षा अनिवार्य है, उनको शिक्षा मिलना अति आवश्यक है, उनको शिक्षा देनी चाहिए। ये क्या है, ये घर वालों का कर्तव्य भी है और समाज का भी कर्तव्य है और बच्चों की ये जिम्मेदारी कि वो शिक्षा ग्रहण करें। तो चौदह वर्ष तक के जो बच्चे हैं उन वर्ष बच्चों को क्या मिलनी चाहिए, शिक्षा मिलनी चाहिए। इसको मौलिक अधिकार में, फंडामेंटल राइट में जोड़ कर करके ये आर्टिकल तेईस और चौबीस भी कहीं ना कहीं मजबूत बन गए, क्योंकि अब जब छह से चौदह वर्ष तक का बच्चा अगर स्कूल जाएगा तो फिर वो मजदूरी करेगा कहाँ, करेगा ही नहीं ना, तो बढ़िया मस्त है। तो इसलिए क्या होना चाहिए, उसको स्कूल भेजे, स्कूल जाए, पढ़े लिखे और करे। देखिए कभी कभार हमें थोड़ा सा हमारी व्यवस्थाओं पर भी चर्चा करनी चाहिए। व्यवस्थाओं पर चर्चा का मतलब यह है कि काफी बच्चे ऐसे हैं जो स्कूल जाना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, परंतु क्या होता है कि घर की आर्थिक समस्या, कुछ मजबूरी ऐसी होती है कि वो नहीं कर पाते हैं। तो क्या होता है कि हमें मतलब सरकार को और हम सबको मिलकर कुछ ऐसी व्यवस्थाएं करनी चाहिए कि वो बच्चे क्या हो, शिक्षा की तरफ जा सके, स्कूलों में जा सके और उनकी जो आर्थिक स्थिति है वो आर्थिक स्थितियां सुधर सके। तो उन आर्थिक स्थितियों को सुधार करके हम बच्चों को स्कूल भेज सकते हैं। और जो हमारे सरकारी स्कूल है उनका स्टैंडर्ड बहुत बेहतर होना चाहिए, ऐसा बेहतरीन स्टैंडर्ड होना चाहिए कि सरकारी स्कूल में हर बच्चा पढ़ना चाहे, हर बच्चा सरकारी स्कूल में पढ़ना चाहे। इतनी सुख सुविधा, इतना बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर वहां का होना चाहिए कि बच्चा एंटर होते उसका मन लगे वाह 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 क्या स्कूल है, ओके क्या स्कूल है। एक नंबर टीचर्स वहां पर अपॉइंट होने चाहिए जो कि बेहतर भविष्य बन सके। इस प्रकार बाल श्रम को अवैध बनाकर और शिक्षा को बच्चों का मौलिक अधिकार बनाकर, ये मैंने आपको बता दिया कहां पर जोड़ दिया गया, इक्कीस ए में जोड़ दिया गया, मौलिक अधिकार बनाकर शोषण के विरुद्ध संवैधानिक अधिकार को और अर्थपूर्ण बनाया गया। तो मौलिक अधिकार में जोड़ करके इसको और भी ज्यादा मजबूत और अर्थपूर्ण बना दिया है किसको, शोषण के विरुद्ध संवैधानिक अधिकार को। तो आज के लिए अपना इतना ही। हमारे तीन जो मौलिक अधिकार हैं वो पूरे कंप्लीट हो चुके हैं। आपको कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। कैसी लग रही है ये सीरीज ये भी बताइएगा। और बच्चों प्लीज ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। और शेयर करते समय आपको सोचना ही नहीं है कि मैं इनको भेजूं या इनको भेजूं या इनको नहीं भेजूं, सबको भेज दो आप। आपके व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे, जिन जिन पे भी जो लोग जुड़े हैं सबको भेज दो, क्योंकि अपन बिल्कुल ऐसे पढ़ रहे हैं जैसे कि कोई बिल्कुल कंपटीशन की तैयारी में चल रहे हो। ओके, तो आप भेज सकते हैं, सबको भेज सकते हैं, सबके लिए बेहतरीन कंटेंट है। ओके, और सबको जो एक शिक्षा का अधिकार है, इस शिक्षा के अधिकार में हम भी हमारा थोड़ा सा योगदान दे सके, सभी को अच्छी शिक्षा मिल सके, उसी के लिए हम लगे हुए हैं। और आप तक ये अच्छी शिक्षा पहुंच रही है, आप दूसरों तक भी पहुंचाए। और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।